जय हिन दोस्तों, तो मेरे नाम है फाहद आश्मी और आप देख रहे हैं ट्रेविल विट फाहद आज मैं आया हूँ वर्सुवा में जहां पर बहुती फेमस मजार है और बहुत सारे लोग यहां पर आते हैं जहां अमनत मांगते हैं तो आज मैं दिखाता हूँ यह मजार आपको बहुती फेमस इस मजार का नाम है शुकुर अल्लाशा बाबा यह आप मेरे पीछे देख रहे हैं काफी खुबसूरत नजारा है तो अभी हम इसके अंदर जाएंगे और आपको इसकी कूबिया दिखाएंगे और एक किस्सा है वो हदरत सेयद शुकर अल्लाश बाबा कादरी चिष्टी यह देखिए तो अब अम अंदर जाने वाले हैं जैसा मैंने बोला था तो अंदर जाके देखते हैं कि अंदर कैसा नजारा है तो आस-पास का एरिया कुछ ऐसा है तो यह वरसुआ में है और बहुती एजी है रास्ता है तो चलिए अब मैं अंदर चलता हूं और दिखाता हूं अंदर का नजारा आपको तो यह में इंट्रेंस है गेट है और चलिए अब अंदर चलते हैं है तो यह देखिए कि किना खुपसुरत नजारा है बाहर का कि यह देखिए बहुत दूर दूर से यहां पर लोग आते यह देखिए कबूतर तो यह यहां का एक अलगी नजारा है खैर तो यह कुछ ऐसा है यहां पर यह देखिए यहां पर वजू करने का बनाया है क्योंकि अंदर मस्जिद भी है तो चलिए देखते हैं और थोड़ा अंदर जाते हैं अभी फिलाल रमजान का महीना चल रहा है ज लोग आते रहते हैं और काफी अच्छा नजारा है तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह यहां से यह मज़िद का इंटरेंस है और यह मज़िद का है अंदर का फैर अभी मैं मज़िद नहीं जाऊंगा तो कि अलड़ी में नमाज पढ़ चुका हूं तो अंदर का है यह कुछ सूरस्ता नजारा और वहां पर देखिए रमजान की वज़े से इफ्तारी की तैयारी शेद चल रही है और यहां पर कुछ लिखा हुआ है हिंदी में तो मैं देखता हूं क्या लिखा हूँ है मैं जूम करके दिखाता हूं आपको आप समझी के होंगे क्या लिखा है और यह एर बी में कुछ लिखा हुआ है यह उपर एक उम्मद है और यह देखिए यहां पर तो सामने आप देख सकते हैं अभी रोजा खुलने का वक्त हो रहा है तो यहां पर अफ़तारी लगा ही जा रही है यह देखिए मैं जूम करके आपको दिखाता हूं कि यह देखिए कि बहुत सारे रोजेदार आते हैं क्योंकि रोड पर है तो बहुत सारे लोग आते हैं रोजा खुलने के लिए तो अभी इफ़तारी का टाइम हो रहा है इस वज़े से यहां पर इफ़तारी के तैयारी चल दूए है तो यह कुछ ऐसा देखा ही होगा यहां का पूरा नजारा सो मैंना दिखा दिया काफी फेमस मजार है और यह मज़िद भी है यहां पर तो काफी अच्छा लगा होगा शैद आपको मजाया होगा यह देखकर और यह बड़सौवा में हैं तो अगर आप और अधरी वेस्ट्री या उसके आस प और यह रहां मेन गेट इसका तो अब विलोग बन चुका है काफी अच्छा और यह कबूतर तो भाई दिल जीत लेते हैं अट तो इहां का मैंने आपको नको निकल रहा हूँ यह असे काफी टाइम हो गया रोजां खोलने का भी टाइम हो रहा है हुआ है को एसमनुघ जाया हैं तो दोस्तों अगर आपको यह मेरा वीलोग अच्छा लगा हो पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक कीजिएंगा सस् जय हिन